इस वीडियो में हम लोग जानेंगे REGULATING ACT जो 1773 में ब्रिटिश इंडिया में पास हुआ था उसके बारे में। ये वीडियो आपके लिए इनफ होगा ये समझने में कि REGULATING ACT आखिर था क्या, किस बैकग्राउंड पे ये पास हुआ और उसके प्रोविजंस क्या-क्या थे। तो देखो, REGULATING ACT 1773 में पार्लियामेंट ऑफ ग्रेट ब्रिटेन के द्वारा पास किया गया था और इसका मेन जो मकसद था वो था ईस्ट इंडिया कंपनी जो उस टाइम पे भारत में व्यापार करती थी उसके मैनेजमेंट को, उसका जो कंट्रोल स्ट्रक्चर है, उसका जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर है उसको चेंज करना और उसको ओवरहॉल करना। हालांकि 1784 में जब पिट्स इंडिया एक्ट आया तो ये इसका 1773 वाले का कुछ ज़्यादा, आ, मतलब इज्जत जिसको कह सकते हैं वो नहीं रहा और 1784 वाला पिट्स इंडिया एक्ट ने इसको एक तरह से ओवरथ्रो कर दिया या इसको कवर कर लिया, ठीक है। हालांकि 1773 का जो REGULATING ACT है वो इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये फर्स्ट स्टेप था टुवर्ड्स पार्लियामेंट्री कंट्रोल, यानी कि पार्लियामेंट के थ्रू जो ईस्ट इंडिया कंपनी का एडमिनिस्ट्रेशन है उसको कंट्रोल करने के लिए ब्रिटिश ने 1773 में पहली बार इस तरह से अपना कुछ, आ, कदम उठाया था। तो देखो, होता दरअसल ये है कि East India company financial rift में था, कब? उन 1773 तक, ठीक है। अब ब्रिटेन के लिए ये कंपनी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। क्यों इंपॉर्टेंट था? क्योंकि ब्रिटेन ने ईस्ट इंडिया कंपनी को ये कहा था कि ईस्ट में यानी कि इंडिया साइड में जितना भी फ-, ट्रेड होगा उस पर इसका मोनोपोली था। अगर मान लो एक ही कंपनी सारा ट्रेड करेगा तो उस देश का एक तरह से कह लो आप अनऑफिशियली वो ब्रिटेन को रिप्रेजेंट कर रहा था ईस्ट इंडिया कंपनी। अब कंपनी का ये काम था कि उस टाइम पे यानी कि 1768, 69, 70, 70 उस टाइम पे चालीस हज़ार यूरोज़ उसको हर साल गवर्नमेंट को देना होता था। किस लिए? कि गवर्नमेंट ये बोले कि ठीक है ईस्ट इंडिया कंपनी का मोनोपोली रहेगा। अब ये चीज़ें जो थी, कमिटमेंट जो थी वो 1768 के बाद से वो मीट नहीं कर पा रहा था, यानी कि कंपनी जो है वो चालीस हज़ार यूरोज़ गवर्नमेंट को नहीं दे पा रही थी। इसका मेन काम कारण ये था कि जो अमेरिका और जो डच था वो लगभग 85% ऑफ टी को स्मगल कर रहा था, क्योंकि टी का बहुत बड़ा मार्केट था अपना यूरोप वगैरह में, ठीक है। और ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, कर्जा लेकर के, उधार लेकर के गवर्नमेंट को देना स्टार्ट कर दिया। इसलिए East India company bank of England और गवर्नमेंट दोनों से वो, अ, एक तरह से उधार में थी, वो उस पर डिफ़ॉल्ट थी। तो गवर्नमेंट ने सोचा कि ईस्ट इंडिया कंपनी को इस फाइनेंशियल प्रॉब्लम से निकालना पड़ेगा और इसलिए REGULATING ACT 1773 को पास किया गया और साथ ही में टी एक्ट 1773 को पास किया गया, ताकि जो गव-, जो कंपनी है वो अपना जो उसका फाइनेंशियली वो ट्रबल्ड है, जो टी के कारण उसको दिक्कत हो रहा है वो कम हो सके और कंपनी सर्वाइव कर सके और गवर्नमेंट को ऐसे पैसा मिलता रहे।
अब ये एक्ट ने मेन क्या किया, एक ऐसा सिस्टम बनाया जिससे कि ईस्ट इंडिया कंपनी को सुपरवाइज किया जा सके। आपको तो पता ही है कि बैटल ऑफ प्लासी के बाद यानी कि 1757 के बाद मेनली जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उन्होंने अपने अंडर में बहुत सारे एरियाज रख लिए थे और मेन उसका एरिया रखने का कारण क्या था कि वो ट्रेड करना चाहता था, ठीक है। उसके बाद वो ट्रेड जब करेगा, जब बड़ा आदमी बन जाएगा तो आपको पता है कि दुश्मन भी है, जैसे नवाब्स लोग उन, बहुत सारे नवाब्स खास करके बंगाल के जो नवाब्स थे वो उनसे खुन्नस खाए हुए थे, तो इसलिए खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना एक आर्मी खड़ा कर लिया। अब ईस्ट इंडिया कंपनी मेनली क्या था, एक ट्रेडिंग कंपनी था, वो व्यापार करना चाहता था, इसलिए उसको जो, जो सब्जेक्ट है यानी कि जो बंगाल के जो पीपल हैं उनको गवर्न करना नहीं आता था। तो नॉर्थ जो थे, लॉर्ड नॉर्थ जो कि उस टाइम पे ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने सोचा कि क्यों ना गवर्नमेंट का कंट्रोल हो ईस्ट इंडिया कंपनी पर, ताकि वो अच्छे से भारत के जो लोग हैं उनका गवर्न, गवर्न उनको कर सके। साथ ही साथ जो कंपनी है उस पर बहुत सारे शेयर होल्डर्स का पैसा लगा हुआ है, इसलिए कंपनी का रहना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो गवर्नमेंट को पैसा देती है। साथ ही साथ ईस्ट इंडिया कंपनी जो पार्लियामेंट था ब्रिटेन का, वहाँ पर एक बहुत बड़ा लॉबिंग फोर्स था, यानी कि चूँकि इसके पास बहुत सारा पैसा था इसलिए बहुत सारे एम पीज़ वगैरह को अपने तरफ, मतलब अपने जो उनका कॉज है उस तरफ वो जा कर के आ, जो वहाँ का नी-, नीति है यानी कि जो वहाँ का पॉलिसी है ब्रिटेन का उस तरफ बन सके, ताकि ईस्ट इंडिया कंपनी को मेनली मोनोपोली उनका बना रहे। तो ये इन सब कसमकश में, इन सब पॉलिटिक्स में, इन सब रस्साकसी में 1773 का एक्ट जो है वो पास होता है। अब इस एक्ट में मेन प्रोविजंस क्या क्या था उनको देखते हैं। तो पहला ये काम था कि जो कंपनी का डिविडेंड्स था यानी कि जो शेयर था उसको 6% किया जा सके जब तक वो 1.5 मिलियन यानी कि लगभग 15 मिलियन यूरोज़ ब्रिटेन को ना दे दे तब तक जो कंपनी का शेयर है वो 6% तक रखा जाएगा, ठीक है। और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को 4 साल का टर्म मिलेगा ताकि वो कुछ मनमाना काम एक तरह से नहीं कर सके। जैसे हमने पहले ही बात किया कि ये पहला स्टेप था ब्रिटिश गवर्नमेंट का ये देखना, देखने में कि क्या कंपनी का जो अफेयर्स है उसको वो रेगुलेट और कम और, अ, कंट्रोल कर सकता है या नहीं, और कितना हद तक कर सकता है, ठीक है। उसके बाद तीसरा प्रोविज़न इस एक्ट का ये था कि जो भी कंपनी में सर्वेंट्स काम कर रहे हैं, यानी कि जैसे कंपनी में बहुत सारे होते हैं ना कि ऑफिसर्स हो गए, छोटे-मोटे ट्रेडर्स हो गए, अलग-अलग जो, आ, रसीद वगैरह काटते हैं वो सब इंसान हो गए, तो उन सबको ये कहा गया कि वो कोई भी प्राइवेट ट्रेड यानी कि नवाब से डायरेक्ट ट्रेड किया या बड़े-बड़े सेठ के साथ, वो सब ट्रेड को बंद किया जाए और जो नेटिव्स हैं, जैसे कि कोई बड़ा यहाँ पर देखो भारत में भी तो बहुत सारा ट्रेड कंपनी चल रहा होगा, ट्रेडिंग कंपनी चल रहा होगा, क्लोथ कंपनी चल रहा होगा, तो उनसे अगर वो गिफ्ट लेगा या अगर घूस लेगा तो वो उनके लिए काम करेगा। इसलिए बोला गया कि जो कंपनी का सर्वेंट्स है वो घूस भी इन लोगों से नहीं लेगा, ना ही कोई गिफ्ट वगैरह लेगा। सबसे इम्पॉर्टेंट प्रोविज़न ये था इस एक्ट का कि इसने गवर्नर ऑफ बंगाल, जो उस टाइम पे वॉरेन हेस्टिंग्स थे, उनको Governor General ऑफ बना दिया गया और गवर्नर ऑफ मद्रास और बम्बई को बंगाल के कंट्रोल के अंदर कर दिया गया। पहले क्या था कि बंगा गवर्नर ऑफ मद्रास अलग था, गवर्नर ऑफ बॉम्बे अलग था, लेकिन 1773 का एक्ट के बाद ये किया गया कि गवर्नर ऑफ बंगाल जो है वो अब सबसे बड़ा होगा और उसके अंडर गवर्नर ऑफ मद्रास हो जाएँगे and governor general of Bombay हो जाएँगे, ठीक है। और गवर्नर ऑफ बंगाल को बना दिया गया Governor General ऑफ बंगाल। ये एक्ट से फर्स्ट टाइम भारत में सेंट्रलाइज सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशन का उदय होता है और यही एक तरह से फाउंडेशन बनता है भारत में सेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेशन का। सेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेशन आप ऐसे समझो कि जैसे भी भारत में है सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा पावरफुल है और स्टेट गवर्नमेंट के तुलना में, तो उस प्रकार से ये फाउंडेशन कहा जा सकता है 1773 का एक्ट। तो गवर्नर ऑफ बंगाल बन गए Governor General ऑफ बंगाल और उनको मिला है एग्जीक्यूटिव काउंसिल, जिसमें चार अलग-अलग व्यक्ति उनको असिस्ट करेंगे, हेल्प करेंगे और आ, बताएँगे कि किस मुद्दे पर क्या उनको राय लेना चाहिए, क्या उनको डिसीजन लेना चाहिए। अब डिसीजन सारा मिल करके लेंगे, यानी कि पाँच आदमी हो गया तो पाँचों मिल के मेजोरिटी जिसका होगा वो डिसीजन लिया जाएगा। अब मान लो दो और दो, चूँकि चार आदमी है तो दो हाँ में है, दो ना में है, तो उस सिचुएशन में Governor General जो डिसाइड करेंगे वही होगा, क्योंकि टाई हो गया था वोट, ठीक है। उसके बाद जैसे मैंने बताया कि एक्ट में चार और एडिशनल मैन को दिया गया ताकि वो Governor General के साथ काम कर सके। और सुप्रीम काउंसिल ऑफ बंगाल, ये चार जवान, चार एडिशनल आदमी कौन कौन थे? Lieutenant general John Clavering, George Monson, Richard Baldwin और फिलिप फ्रांसिस। तो ये चार अलग-अलग उस टाइम पे Governor General को सहयोग के रूप में चार आदमी दिया गया। उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट बात ये है कि इस एक्ट के साथ भारत में सुप्रीम कोर्ट का स्थापना किया गया और ये था फोर्ट विलियम कैलकाटा में इसकी स्थापना की गई, इसके इसको एस्टैब्लिशमेंट किया गया 1774 में, यानी कि एक्ट पास होने के एक साल के बाद। ब्रिटिश जज को मतलब ब्रिटेन से भारत भेजा गया ताकि वो ब्रिटिश लीगल सिस्टम भारत में ला सके, उसको यूज़ कर सके, ठीक है। साथ ही साथ जैसे जैसे आपको पता है कि जैसे जैसे आगे बढ़ेगा उस उस समय में, यानी कि 1774, 75, तो उसके बाद हिंदू लॉ को जो जानते हैं उनको जूरिस्ट बनाया जाएगा, उनको जज बनाया जाएगा हिंदू लॉज के लिए। मोहम्मडन लॉ यानी कि मुस्लिम लॉ जो जानता है उलेमास, उसको, उन लोगों को फिर जज बनाया जाएगा। तो इस प्रकार से जो ब्रिटेन का, ब्रिटिश का पॉलिसी था डिवाइड एंड रूल का, वो स्टार्ट होगा, ठीक है। जैसे मैंने बताया कि सुप्रीम कोर्ट का एस्टेब्लिशमेंट होगा कलकत्ता में, और जो चीफ, पहले जो चीफ जस्टिस थे उनका नाम था सर एलिजा इम्पे, एलिजा इम्पे, ठीक है। कोर्ट में दोनों तरफ के केसेस होंगे और केसेस आएँगे और उसका सुनाई किया, सुनवाई किया जाएगा। जैसे सिविल केस, जैसे ज़मीन का वाद विवाद हो गया, क्रिमिनल केस, किसी ने किसी का हत्या कर दिया, कोई रेप हो गया, कोई कुछ हो गया, इस तरह से, ठीक है। और ओरिजिनल और अपीलेट जुरिस्डिक्शन भी होगा, यानी कि जब कोई लोग अपील करेंगे तो उस भी उसके लिए फैसला सुनाया जा सकता है, और कोर्ट चाहे तो खुद से, आ, खुद से केसेस लेके उसका सुनवाई उसका किया जा सकता है। उसके बाद इस एक्ट के थ्रू जो कंपनी ने अपने अंदर टेरिटोरियल पोजीशन लिया था, यानी कि जैसे बंगाल में बहुत सारे एरिया टेरिटरीज, टेरिटरीज यानी कि ज़मीन जो है वो कंपनी ने अपने नाम कर ली थी, तो वो कंपनी खुद रख सकता है, ठीक है। तो ये सब जो है वो प्रोविजंस थे REGULATING ACT 1773 का। इसके साथ ही हम लोग ये कह सकते हैं कि ये फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि पार्लियामेंट, ब्रिटिश के पार्लियामेंट ने ये सोचा, ये चाहा, ये समझा कि हाँ जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसको रेगुलेट करने का समय आ गया है। तो ये था REGULATING ACT of 1773। And I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो एंड आपको कुछ समझ में आया हो, कुछ इन्फॉर्मेशंस मिला हो। एंड एक बात मेरा जान लो कि ये वीडियोज़ अगर आप, ये वीडियो अगर आपने पूरा देख लिया तो शायद ही आपको फिर 1773 एक्ट के बारे में और वीडियोज़ देखने का ज़रूरत पड़ेगा। एंड अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसको लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, कुछ भी पूछना या बताना है तो कमेंट करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you very much.